हेलो दोस्तो कैसे आप सब स्वागत है आपका एक बार फिर मेरी यूटूब चैनल पर दोस्तो आज मैं बनाने वाली हूं ग्रीन बींज की सब्जी तो खाने में बहुत स्पाइसी होती है और इसे बनाना बहुत ही सिंपल है तो इसे मैं सूखी बनाने वाली हूं तो चलिए बनाते है ग्रीन बीन्स की सब्जी दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है अगर आप मेरी चैनल पर फर्स्टाम विजिट कर रहे तो चैनल को सब्सक्रेब कर दे और साथी बैल आइकन जरूर हिट कर दे ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वी एक रिन्डर ली उस है हरा धनिया और यह इसको मैं आर्चे से धोखिएं और बारिक-बारिक कट कर लिया आप ऑपको बड़ा शेप में चाहिए तो ऐसी ही कट कर सकतें तो हम इक पैन में तेल गरम कर लेंगे और इसमें सब से पहले हम डालेंगे जीरा इसे बुनने देंगे फिर हम इसमें डालेंगे बारिक कटा हुआ प्याज और ग्रीन बीन्स डाल देंगे दोस्तों ये बहुत spicy लगती है खाने में और बहुत ही simple तरीके से बन जाती है है तो इसे हम हलका हलका भूनेंगे प्यास को हमें जादा देर तक नहीं भूनना है और प्यास दालती ही अमें तुरंट ग्रीन पिंज डाल देनी है तो इसके बाद हम ढालेंगे इसमें दो चमप नमक एक चमप हल्दी पाउडर एक दो से तीन चम्मच लाल मेज पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाले एक चम्मच गरम मसाला एक चम्मच जीरा पाउडर और सभी को अच्छे से मिला लेंगे अधकर इसे दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे तो अभी हम इसमें डाल देंगे बारी कटा हुआ टमाटर और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे तो यह देखे कितनी स्पाइसी लग रही है तो अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा दनिया पाउडर दोस्तों मैं इसे सूकी बना रही हूँ इसलिए मैं इसमें पानी नहीं डालूँगी अगर आपको ग्रेवी बनानी है तो आप ऐसे भी बना सकते हैं तो लास्ट में हम इसे हरा दनिया डाल कर गार्निश कर देंगे एक बार मिला लेंगे अच्छे से और अब यह हमारी ग्रीन बीन्स की मतलब बरबटी की सब्जी रेडी है तो आप भी इसे अपनी कीचन में जरूर ट्राय करें और अच्छी लगी हो तो हमें कॉमेंट करके बताएं की बरबटी की ग्रीन बीन्स की सब्जी आपको कैसी जरूर कि दी दो हमारी ठापको की सब्योंग裡面 यह ऐालूर को के बरु़ साल को मेंटे की सब्सक्ता है जरुझाल वटको की लगी है विवी है